Bananas तो सबको पता है कि बहुत healthy होते हैं, लेकिन क्या आपको पता है कि जब ये ओवर राइप हो जाते हैं, यानी कि ज़्यादा पक जाते हैं, तो और भी ज़्यादा healthy हो जाते हैं। नॉर्मली इसका टेस्ट तो अच्छा नहीं होता, लेकिन ये बहुत ज़्यादा healthy हो जाते हैं। तो चलिए आज मैं आप सबके लिए कि बहुत ज़्यादा पके हुए केलों से बहुत ही टेस्टी सी recipe लेकर आई हूँ। इसे आप किसी भी फेस्टिवल पे भी बना सकते हैं और सारे लोग तारीफ़ करेंगे। तो चलिए पूरी वीडियो को एंड तक देखिए। अगर पसंद आता है तो चैनल को ज़रूर से सब्सक्राइब कीजिए और एक छोटी सी घंटी आएगी उसे भी दबा लीजिएगा ताकि आपके पास रोज़ की नई नई वीडियोस के नोटिफिकेशंस मिलते रहेंगे। साथ ही वीडियोस को लाइक और शेयर करना ना भूलें। चलिए शुरू करते हैं बनाना। तो यहाँ पर सबसे पहले हम एक छोटी सी बोल लेंगे और इसमें डालेंगे गुड़। आप चाहें तो शुगर भी ले सकते हैं, बट गुड़ healthy होता है और बहुत सारे लोग गुड़ यूज़ कर सकते हैं। तो यहाँ पर आधा कप मैंने गुड़ लिया है और इसके साथ ही चार से पाँच टेबलस्पून पानी डालेंगे। गुड़ को ना थोड़ा सा ग्रेट कर लीजिए या फिर छोटे-छोटे टुकड़ों में काट लीजिए, इससे क्या है ये घुलने में ईजी रहेगा। और इसे हम बढ़िया से घुला लेंगे पानी के अंदर। ये देखिए अच्छे तरीके से डिज़ोल्व हो जाना चाहिए, ताकि ये एक बहुत ही अच्छा तरीका है गुड़ में अशुद्धियाँ हैं या नहीं ये चेक करने के लिए। तो पानी में अच्छे से डाल देंगे, उसके बाद आप इसे छानेंगे ना तो सारी अशुद्धियाँ छन्नी में बाहर आ जाएंगी। तो अगर आप बढ़िया क्वालिटी की गुड़ ले रहे हैं तो भी आप इस तरीके से ज़रूर कीजिएगा। अब हमने जो बनाना लिया है ना, यहाँ पर मैंने तीन बनाना लिए हैं और ये थोड़ा सा ज़्यादा पक गए हैं, ज़्यादा बहुत ज़्यादा overripe नहीं हुए हैं, लेकिन थोड़ा सा ज़्यादा ये पक गए हैं। तो चलिए इसको हम छील लेते हैं। आप इससे भी ज़्यादा जो पके हुए bananas होते हैं ना वो भी ले सकते हैं, क्योंकि वो भी ज़्यादा healthy होते हैं। तो चलिए इनको सबसे पहले छील लेते हैं और छोटे-छोटे पीसेस में काट लेते हैं। मैंने यहाँ पर तीन bananas लिए हैं। आप क्वांटिटी अपने हिसाब से कम ज़्यादा कर सकते हैं, जितने आपको पसंद हो वो आप ले सकते हैं, या फिर जितने overripe bananas बचे हुए हो वो भी आप इसमें यूज़ कर सकते हैं। देखिए मैंने इनको काट लिया छोटे पीसेस में और अब इसके साथ ही हम डालेंगे गेहूं का आटा। आप चाहें तो इसकी जगह पर बेसन ले सकते हैं या फिर सूजी भी ले सकते हैं, मल्टीग्रेन आटा हो वो भी चलेगा। तो मैंने यहाँ पर प्लेन गेहूं का आटा लिया हुआ है और ये मैंने एक कप लिया है। तो सबसे पहले हम जो केले छोटे-छोटे पीसेस में काट कर रखे हैं ना, इन्हें डाल देंगे एक मिक्सर ग्राइंडर जार के अंदर और इससे हमें बहुत ही बारीक सा पेस्ट बनाना है। तो ध्यान रहे मिक्सर को रोक रोक कर चलाइएगा ताकि बिल्कुल भी गुठलियाँ नहीं होनी चाहिए। अच्छी तरीके से एकदम स्मूथ पेस्ट हमें तैयार करना है। तो चलिए पीस लेते हैं इसे। और अब मैंने यहाँ पर लिया है कढ़ाई। कढ़ाई अच्छे से गर्म होने दीजिए और इसमें डालेंगे दो टेबलस्पून देसी घी। आप चाहें तो बटर ले सकते हैं। अगर ऑयल डालना चाहते हैं तो या तो रिफाइंड ऑयल डालिएगा या फिर एक्स्ट्रा वर्जिन ऑलिव ऑयल। अच्छी तरीके से गर्म होने दीजिए। और अब मैंने लिया है थोड़ी सी ड्राई फ्रूट्स, जिसमें चार काजू, पाँच से छः पिस्ता और चार बादाम लिए हैं मैंने। अगर आप ड्राई फ्रूट्स नहीं ऐड करना चाहते हैं तो इस प्रोसेस को स्किप कर सकते हैं। तो चलिए ड्राई फ्रूट्स को हम थोड़ी देर भुनेंगे, लगभग हल्का सा क्रिस्प होने तक, यानी कि हल्का सा क्रंच आ जाएगा ना इसके अंदर, तो ये और भी ज़्यादा tasty लगेंगे। तो दस सेकंड के लिए भून लीजिए और उसके बाद हम इन्हें निकाल कर अलग प्लेट में रख लेंगे, क्योंकि ये हल्का ही भुनना है, बहुत ज़्यादा इन्हें कलर चेंज होने तक नहीं भुनना है।
तो इन्हें निकाल दिया है। अब गैस का फ्लेम कम कर दीजिए और इसी तेल या घी में डाल देंगे हम ये गेहूँ का आटा और इसे हम डालकर अच्छी तरीके से मिलाएंगे। तो अभी मैंने दो टेबलस्पून ही घी डाला था, जिसमें हमारा जो आटा है वो अच्छी तरीके से मिक्स हो जाएगा। अगर आपको कम लग रहा हो तो या फिर घी या फिर ऑयल जो भी आप डाल रहे हो वो आप इसमें डाल सकते हैं। तो बढ़िया से देखिए आटे के अंदर घी अच्छे से मिक्स हो चुका है। देखिए थोड़े से ना आटा जो है ना दानेदार हो जाता है। अगर आप बेसन ले रहे हैं ना तो सेम इसी तरीके से प्रोसेस कीजिएगा। तो इसे हम बिल्कुल धीमी आंच पर भुनेंगे ताकि जो आटा है ना वो हल्का सा गुलाबी कलर में आ जाए। एकदम बढ़िया से पकाना है ताकि जो आटे का कच्चा टेस्ट है ना वो निकल जाना चाहिए। तो देख सकते हैं ये जो आटा हमारा है ना बढ़िया से भुन चुका है। तो इस टाइम पे हम फ्लेम को बिल्कुल ही कम कर देंगे और इस तरीके से चलाते रहेंगे क्योंकि कढ़ाई गर्म है तो आटा आपका साइड से जल सकता है। चलिए अब हमने यहाँ पर जो केले का पेस्ट बनाया था ना कि देखिए बहुत ही बारीक सा पेस्ट बनाया है और इसको पीसने में मैंने बिल्कुल भी पानी या फिर कुछ भी ऐड नहीं किया था। अच्छी तरीके से बस मिक्सचर को रोक रोक कर चला लिया था और अब इस पेस्ट को हम डाल देंगे इस गेहूँ के आटे के अंदर। ये देखिए, और इन्हें डालकर हम बढ़िया से मिलाएंगे। थोड़ा सा ये चिपके चिपकेगा। अगर आप नॉन स्टिक कढ़ाई ले रहे हैं तो ज़्यादा अच्छा है। मैंने यहाँ पर जो कढ़ाई यूज़ की है ये नॉन स्टिक नहीं है, हार्ड आयोनाइज्ड कढ़ाई है, इसलिए थोड़ा सा ना स्टिकी साइज़ में हो जाता है। तो यहाँ पर इसका स्टिकीनेस कम करने के लिए मैं एक चम्मच देसी घी डाल रही हूँ इसके अंदर ताकि ये हल्का और कम चिपके। और अब हम इसको बढ़िया से मिलाएंगे। केले का जो पेस्ट था उसे बढ़िया से कुक करना है हमें, तो गैस का फ्लेम थोड़ा सा बढ़ा लेते हैं हम, यानी मीडियम से लो के बीच में रखेंगे और इसे हम दो तीन मिनट के लिए अच्छे से भून लेंगे ताकि केले का जो कच्चा टेस्ट है ना वो निकल जाए। और इन्हें पकाने में आपको ज़्यादा टाइम भी नहीं लगेगा, दो तीन मिनट में ही अच्छे से दानेदार हो जाते हैं, यानी केला बहुत ही अच्छे से पक जाता है हमारा। अब हम इसमें डालेंगे गुड़ जो हमने यहाँ पर पानी में घुला कर रखा हुआ था ना। तो देखिए मैंने चार से पाँच टेबल स्पून ही पानी डाला था, बहुत ज़्यादा पानी में गुड़ को मत घुलाइएगा। ये देखिए थोड़ी सी जो भी अशुद्धियाँ इसके अंदर थी या फिर जो गुड़ नहीं घुला था वो यहाँ पर छन्नी में आ गए हैं। तो सेम इसी तरीके से आप कीजिएगा। आप चाहें तो शुगर अगर यूज़ कर रहे हैं तो पाउडर यूज़ कीजिएगा, डायरेक्ट शुगर मत डालिएगा। एक पिंच के आसपास इलायची पाउडर डालेंगे। अगर आपको इलायची का टेस्ट नहीं पसंद हो तो आप स्किप कर सकते हैं। अब डालेंगे थोड़ी सी यानी कि कुछ बूंदे फूड कलर की। मैंने यहाँ पर ऑरेंज फूड कलर यूज़ किया है। इससे क्या होगा, बहुत ही अच्छा कलर आता है और ये पूरी तरीके से ऑप्शनल है। अगर आप फूड कलर यूज़ नहीं करना चाहते हैं तो स्किप कर सकते हैं या फिर ऑर्गेनिक फूड कलर भी यूज़ कर सकते हैं। तो चलिए इसको डालकर हम बढ़िया से मिलाएंगे जब तक कि घी अच्छे से रिलीज ना कर दे और इससे एक बहुत ही अच्छी वाली खुशबू ना आ जाए। और साथ ही जो गुड़ हमने ऐड किया है उसमें जो पानी यूज़ किया था वो पूरी तरीके से सूख जाना चाहिए और एकदम घी पे आ जाना चाहिए, यानी कि घी जब तक रिलीज ना करे तब तक हम इसे मीडियम से लो के बीच में इस तरीके से चलाते हुए पकाना है। बिल्कुल भी कढ़ाई में छोड़कर जाइएगा मत कहीं, इस तरीके से चलाते रहिएगा, नहीं तो ये जो मिक्सचर है ना बहुत ही हार्ड हो जाएगा। तो इसे हम इस तरीके से पका लेंगे लगभग तीन से चार मिनट।
तो यहाँ पर सारी चीज़ें बढ़िया से कुक हो चुकी हैं, यानी कि गुड़, केला और हमारा गेहूँ का आटा। अब हमने यहाँ पर जो ड्राई फ्रूट्स को भून कर रखा था ना, इन्हें हमने बारीक बारीक काट लिया है, थोड़ा मोटा मोटा ही काटा है और इसे डाल देंगे। यहाँ पर हम एक चम्मच देसी घी और ऐड कर रहे हैं, इससे काफ़ी अच्छा रिचनेस आती है और शाइन भी आती है। तो यहाँ पर ये पूरी तरीके से ऑप्शनल है, डालना ज़रूरी नहीं है। अगर आप नहीं डालना चाहते हैं तो हटा सकते हैं, ये आपकी आपकी चॉइस है। अब हम इसको अच्छे से मिलाएंगे और थोड़ी देर और हम इनको मिला लेंगे ताकि घी जो है वो अच्छी तरीके से हलवे के अंदर बढ़िया से मिल जाए। जितना अच्छी तरीके से आप इसको चलाएंगे ना, यानी कि भुनेंगे ना, ये उतना ही दानेदार बनेगा। और ये देखिए दो तीन मिनट के बाद घी काफ़ी अच्छी तरीके से रिलीज हो गया है, ये बहुत ही शाइनी और सॉफ्ट हो चुके हैं। तो चलिए अब गैस का फ्लेम बंद करते हैं। और यहाँ पर मैंने लिया है ये बर्फ़ी जमाने वाली ट्रे। आप कोई भी थाली ले सकते हैं और थोड़ा सा घी या फिर तेल लगाकर हल्का सा चिकना कीजिएगा, बहुत ज़्यादा मत लगाइएगा। और अब हम ये मिक्सचर इसके अंदर डाल देंगे और इसे हम बढ़िया से फैला लेंगे। जितनी मोटी आपको कतली बनानी है तो और भी पतली फैलाइएगा, या फिर थोड़ी मोटी मोटी रखनी है तो बर्फ़ी की तरह इस तरीके से कम फैलाइएगा और अच्छी तरीके से इन्हें चिकना कर लेंगे। चाहे तो इसके ऊपर थोड़े से बारीक कटे हुए ड्राई फ्रूट्स लगा सकते हैं और इसे हल्का सा दबा दीजिए, ये देखिए, ताकि ये बिल्कुल अच्छे से चिपक जाए। और अब अब एक घंटे के लिए फ्रिज में रख दीजिए। ये देखिए, आप इसे हलवे की तरह भी सर्व कर सकते हैं। ये बहुत ज़्यादा tasty लगते हैं, छोटे बच्चे बड़े सभी को पसंद आते हैं। अभी होली आ रही है, अलग-अलग festivals आ रहे हैं, तो आप इसे ज़रूर से try कीजिएगा। फेस्टिवल में भी बनाएंगे ना तो मेहमान आपकी तारीफ़ करते थकेंगे नहीं, इतनी ज़्यादा मज़ेदार लगती है। इसको खाने के बाद से ना आपको गाजर का हलवा, बादाम का हलवा, सबका टेस्ट आएगा इसके अंदर, क्योंकि ये बहुत ज़्यादा healthy और मज़ेदार बनी है। कैसी लगी recipe ज़रूर से बताइएगा। देख सकते हैं इसका टेक्सचर कितना मज़ेदार है। तो इसे आप कभी भी बना सकते हैं, जब भी घर में केले ज़्यादा पके हुए हों या फिर ज़्यादा बच जाए तो आप इस recipe को ज़रूर से try कीजिएगा, बहुत पसंद आती है सभी को। तो चलिए देखिए, एक घंटे के बाद ये हमारी बर्फ़ी अच्छी तरीके से जम चुकी है। अब हम इनको काट लेंगे छोटे-छोटे पीसेस में, जैसे आपको पसंद आए वैसे आप इसके साइज़ काट सकते हैं। मैं यहाँ पर इस तरीके से चौकोर टुकड़ों में ही काट रही हूँ और ये देखिए काफ़ी अच्छी तरीके से जम गए हैं। और लीजिए बिल्कुल तैयार है। आप इसे फ्रिज में रखकर आराम से एक महीनों तक स्टोर कर सकते हैं, बिल्कुल भी ख़राब नहीं होगा इसका टेस्ट, बहुत मज़ेदार लगते हैं। कैसी लगी recipe ज़रूर से हमें लिख के बताइएगा। आप इसे हलवे की तरह बनाइए या फिर इस तरीके से बर्फ़ी की तरह। देख के तो कोई कह ही नहीं सकता है कि एक पके हुए केले और गेहूं के आटे से बनी हुई है। इतनी ज़्यादा मज़ेदार लगती है, ऐसा लग रहा है ये खोए और मावे से बनी हुई है। तो हमने इसमें कोई खोया या मावा ऐड नहीं किया है। बहुत ही healthy तरीके से ये हमारी बर्फ़ी और हलवा तैयार है। देखिए कितने मज़ेदार लग रहे हैं, ज़रूर से एक बार try कीजिएगा। जब भी आपके घर में केले ज़्यादा बच जाएँ तो एक बार बनाइए। और ये देखिए कितनी ज़्यादा नरम है, बिल्कुल मुंह में जाते ही ना घुल जाने वाला इसका टेक्सचर है।
अगर आपको recipe पसंद आती है तो ज़रूर से चैनल को सब्सक्राइब कीजिएगा और आप मुझे फेसबुक और इंस्टाग्राम पर भी फॉलो कर सकते हैं। इनका लिंक मैंने डिस्क्रिप्शन में दे दिया है और साथ ही और ढेर सारी recipes के भी लिंक दिए हैं, तो जाकर ज़रूर से चेक कीजिएगा, आपको डेफिनेटली बहुत पसंद आएगी। इस recipe को एक बार बनाइए, खाइए और अपने दोस्तों के साथ ज़्यादा से ज़्यादा शेयर कीजिएगा। साथ ही चैनल को सब्सक्राइब ज़रूर कीजिएगा ताकि आपके पास रोज़ की नई नई वीडियोज़ के नोटिफिकेशंस मिलते रहेंगे। फिर मुलाकात होगी आपसे अगली एक नई recipe के साथ। तब तक के लिए take care and bye bye.